स्वागत है आप सभी का Lakshya civil services Gopalganj के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। मैं Shashi स्वागत करता हूँ आज के इस लेक्चर में। जैसा कि आपको पता है, पहले से हम लेक्चर इस पर अपलोड कर रहे थे। जैसा कि आपको पता है कि सुबह आठ से नौ जो ऑफलाइन क्लासेज अभी चल रही हैं, आठ से नौ सुबह मॉर्निंग में जो ऑफलाइन क्लास है, उसी में इकोनॉमिक्स कवर कर रहे हैं, हम अर्थव्यवस्था या इकोनॉमिक्स का लेक्चर हम कवर कर रहे हैं या ये सब्जेक्ट चल रहा है। अब इकोनॉमिक्स के अंतर्गत कुछ बेसिक हमने समझने के बाद इंट्रो लिया था और कुछ बेसिक समझा था, जिसका लेक्चर यूट्यूब पे भी उपलब्ध है। और इसके अंतर्गत सबसे जो महत्वपूर्ण चैप्टर है, बहुत सारे पाँच छः पिलर में पूरा इकोनॉमिक्स हम कवर कराते हैं, जिसमें से एक महत्वपूर्ण चैप्टर है जिसका नाम है वित्तीय बाजार या फाइनेंशियल मार्केट। इस वित्तीय बाजार या फाइनेंशियल मार्केट के अंतर्गत, ये फाइनेंशियल मार्केट के अंतर्गत पूरा हम इसमें फाइनेंशियल मार्केट के अंतर्गत पूरा हम डिस्कस करते हैं पूरा भारत की Banking सिस्टम, शेयर मार्केट और ये सारी चीज़ें। अब इस फाइनेंशियल मार्केट के भी दो पार्ट हैं, एक तो है मुद्रा मार-, मुद्रा मनी मार्केट जिसको हम मुद्रा बाजार के नाम से जानते हैं, ठीक है, और एक होता है इसका कैपिटल मार्केट जिसको हम पूंजी बाजार के नाम से जानते हैं, पूंजी बाजार के नाम से जानते हैं। ये कई कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं और इसमें भी हम पूंजी मुद्रा बाजार को डिस्कस कर रहे थे। जैसा कि आपको पता है कि जो मनी मार्केट है, इस मनी मार्केट को पूरा जो रेगुलेट करता है वो, वो हमारा सबसे पहले है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो इन सारी चीज़ों को रेगुलेट करता है। तो इसके पहले के लगभग ग्यारह लेक्चर हमने कवर किया है और प्रीवियस ग्यारह लेक्चर में हमने आरबीआई, आरबीआई का पूरा फंक्शन, उसका मॉनेटरी पॉलिसी, आरबीआई के अन्य कार्य, मुद्रा, मुद्रा के प्रकार, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी, ठीक है। अब आरबीआई करने के बाद से हम डिस्कस कर रहे थे भारत में Banking व्यवस्था, भारत में Banking व्यवस्था। तो भारत में Banking व्यवस्था से भी संबंधित बहुत सारे लेक्चर, तीन चार पाँच लेक्चर जो है भारत में, अ, अ, प्री इंडिपेंडेंस यानी उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत में Banking व्यवस्था का डेवलपमेंट कैसे हुआ, फिर उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से Banking व्यवस्था का कैसे डेवलपमेंट हुआ, कब नेशनलाइजेशन हुआ, ये सारी टॉपिक हमने डिस्कस कर लिया है प्रीवियस लेक्चर में। तो आप नहीं देखे हैं लेक्चर और एक सिंसियर स्टूडेंट है, आप अच्छा से तैयारी करना चाहते हैं तो शुरुआती लेक्चर ग्यारह लेक्चर जो पढ़े हैं हमारे प्लेलिस्ट इकोनॉमिक्स में, उससे आप जाकर इसको देख सकते हैं। अदरवाइज आप सीरियस नहीं है अपने पढ़ाई के प्रति, फिर तो लेक्चर यहीं पे आप छोड़कर जाइए, आराम से कुछ और काम में लगिए, रील्स वगैरह देखिए, आप वो कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो जो सिंसियर बच्चे हैं, आज के क्लास में जो आगे डिस्क ग्यारह लेक्चर में जो डिस्कस हो चुका है, तो आज का ये बारहवां लेक्चर है और आज के ट्वेल्थ लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि ये फ्लो चार्ट हम डिस्कस कर रहे थे, ये एक दो बार पहले भी देखे होंगे इसके बारे में कि कैसे इसका डिस्कशन चल रहा था। ये फाइनेंशियल, अ, इंटरमीडिएट्स और या फिर इंस्टीट्यूशन, इसको हम वित्तीय संस्थाओं के नाम से जानते हैं। अब, अ, ये वित्तीय संस्थाएँ जो होती हैं, वित्तीय संस्थाएँ इनकी आवश्यकता के ऊपर दी है, ये सारा चीज़ हमने डिस्कस कर लिया है। वित्तीय संस्थाओं में एक तरफ जाएँगे तो ये आपका बैंक है और दूसरी तरफ है नॉन Banking फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। तो Banking वाला जितना सारा पार्ट है ये हमने डिस्कस कर लिया है। शेड्यूल बैंक किसे कहते हैं, नॉन शेड्यूल बैंक किसे कहते हैं, कमर्शियल बैंक किसे कहते हैं, कोऑपरेटिव बैंक किसे कहते हैं, शेड्यूल कमर्शियल बैंक किसे कहते हैं, शेड्यूल कोऑपरेटिव बैंक किसे कहते हैं।
ये सारा चीज़ हमने डिस्कस कर लिया है। और शेड्यूल कमर्शियल बैंक के अंतर्गत भी यूनिवर्सल बैंक क्या होता है, डिफरेंशियल बैंक क्या होता है, यूनिवर्सल बैंक के अंतर्गत ये जो आपका पब्लिक सेक्टर बैंक है, लगभग अभी बारह बैंक है, इसके बारे में हमने डिस्कस किया है। प्राइवेट सेक्टर इक्कीस बैंक है, उसके बारे में डिस्कशन किया। फॉरेन बैंक है फोर्टी सिक्स, इसके बारे में डिस्कशन हो चुका है। उसके बाद से डिफरेंशियल बैंक के अंतर्गत आरआरबी क्या होता है, local area bank, small finance bank, payment bank, इसके बारे में भी डिस्कस हुआ है। उसके बाद से हमने कोऑपरेट लास्ट लेक्चर आपको जो डाला गया था वो कोऑपरेटिव बैंक के बारे में डाला गया है कि कोऑपरेटिव बैंक क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, urban cooperative bank, state cooperative bank, central जो होता है सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट में भी ये भी काम करता है, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक, और एक पब्लिक ये होता है प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी। तो यहाँ तक इस फ्लो चार्ट पे हमने यहाँ तक कवर कर लिया है, ये वाला सेक्शन हो गया है। आज के इस लेक्चर में हम इस वाले पार्ट को कवर करेंगे, इस वाले नॉन Banking फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, जिसमें ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बारे में हम बात करेंगे। एग्जिम बैंक क्या होता है, नाबार्ड कैसे क्या होता है, नेशनल हाउसिंग बैंक क्या है, सिडबी क्या है, नाफेड क्या है जो नया अभी 2022 में ये बना हुआ है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में आज के डिस्कशन में होगा। उसके बाद से देखेंगे प्राइमरी डीलर क्या होता है, उसके बाद से नॉन Banking फाइनेंशियल कंपनी किसको बोलते हैं, इसके बारे में डिस्कशन होगा। तो आज के लेक्चर में हम लगभग ये पूरा ये वाला जो सेक्शन है, ये वाला सेक्शन, इस वाले सेक्शन को आज हम पूरा कवर करेंगे आज के लेक्चर में। उसके बाद से जो इसका तेरहवां और नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें Banking के संबंधित बहुत सारे टर्मिनोलॉजी हैं, तो उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो आज इसको कर लेते हैं, बाकी वो लेक्चर आपको कल मिलेगा, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं all India all India financial जो इंस्टीट्यूशन होते हैं उसके बारे में। अब चूँकि इसका नाम ही है ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, तो एक बात इसमें समझ जाइए कि ये किसी स्टेट किसी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम नहीं करते हैं, ये पूरे भारत ये लेवल पे, यानी भारत लेवल पे, जैसे एग्जिम बैंक है तो पूरे भारत सेंट्रल गवर्नमेंट है, पूरे भारत लेवल पे काम करता है। तो काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन आता है इसकी स्थापना का, वो किस प्रकार की बॉडी है, कौन रेगुलेट करता है, तो इसको बारी बारी से यहाँ पे देख लेते हैं कि ये क्या सारी व्यवस्थाएं हैं, ठीक है। तो जैसे इसमें सबसे पहला हम डिस्कस करेंगे, जिसमें से सबसे पहला, एक सेकंड थोड़ा हम कलर चेंज कर लें। जो सबसे पहला डिस्कस करेंगे यहाँ पे, जिसमें हम बात करेंगे किसके बारे में, इसके बारे में बात करेंगे हम भारतीय निर्यात आयात बैंक। एक मिनटों की शुरुआत से आते हैं यहाँ पे, ठीक है। अखिल भारतीय वित्तीय संस्थान या ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बारे में हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बारे में हम डिस्कस करेंगे, यहाँ पे हम इसके बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं, ठीक है। इसमें से सबसे पहला बैंक जो हम डिस्कस करेंगे उसका नाम है नाबार्ड के बारे में। तो ये नाबार्ड के बारे में डिस्कशन होगा, नाबार्ड कैसे क्या काम करता है ये सारा चीज़। तो नाबार्ड के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखेंगे नाबार्ड के बारे में, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे नाबार्ड के बारे में। नाबार्ड इसका फुल फॉर्म है national bank for agriculture and rural development, ठीक है। हिंदी इसका है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। तो छोटे छोटे एग्जाम में क्या होता है, इसके फुल फॉर्म से ही क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा इसको आप ध्यान में रखेंगे इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। अब ये बैंक कैसे पूरा कार्य करता है, कौन सा कार्य करता है, उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ऊपर डिटेल में तो पहले ही आपने देख लिया कि all India all India financial institution है, यानी पूरे भारत लेवल पे ये काम करते हैं, ठीक है। देखते हैं आगे कैसे काम करता है। यह कृषि एवं ग्रामीण विकास का सर्वोच्च संस्था है, मतलब ये भी जो भी लोन प्रोवाइड करता है। अब देखो, भारत सरकार कृषि एवं ग्रामीण विकास के लिए जो लोन देती है वो लोन सीधे नाबार्ड को देती है। नाबार्ड आपको ग्राउंड पे नहीं दिखेगा, आपके ज़िले में, आपके आसपास नहीं दिखेगा। अब नाबार्ड इसको बैंकों के माध्यम से आम पब्लिक के बीच पहुंचाती है। दो काम इसको स्पेशली सौंपा गया है, कृषि और ग्रामीण विकास का ये लोन प्रोवाइड करता है, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई है? तो 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को इसकी स्थापना हुई है, 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को, अंडर द नाबार्ड एक्ट उन्नीस सौ इक्यासी। तो इसके लिए जो कानून बना था वो बना था उन्नीस सौ इक्यासी में, लेकिन ये नाबार्ड जो बैंक है इसकी स्थापना हुई है कब? उन्नीस सौ बेरासी में। तो दिमाग में रखना है कि इसके लिए पार्लियामेंट के द्वारा कानून बना है उन्नीस सौ इक्यासी में और ये एक जो बैंक है वो बना है उन्नीस सौ बेरासी में, ठीक है। तो दो बात ये दिमाग में आपको रखना है। अब चूँकि संसद द्वारा कानून बनाया गया है, इस कानून के तहत इसकी स्थापना हुई है, इसलिए एक स्टैच्यूटरी बॉडी है, यानी वैधानिक संस्था है, या इसी को सांविधिक संस्था के नाम से भी जाना जाता है। जैसे कि आपको पता है कि तीन प्रकार की संस्थाएं आपको सामान्यतः पढ़नी होती है। एक होता है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, संवैधानिक संस्थाएं जो संविधान में वर्णित होती है, जैसे आपका इलेक्शन कमीशन है और या फिर कैग है, वित्त आयोग है, ये सब फाइनेंस सॉरी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जो संविधान में चर्चा किया गया है। लेकिन पार्लियामेंट जब कोई कानून बनाता है और वो कोई भी कानून के माध्यम से कोई संस्था बनती है और वो भारत के संविधान में अगर शामिल नहीं होती है तो फिर उसको वैधानिक संस्था या फिर इसी को सांविधिक संस्था के नाम से जानते हैं। तो ये आपको सांविधिक संस्था है। तो नाबार्ड भी उसी प्रकार से एक सांविधिक संस्था है या स्टैच्यूटरी बॉडी है। इसका हेडक्वार्टर बात करें तो हेडक्वार्टर इसका है मुंबई में। प्रारंभिक पूंजी यानी जब ये बैंक स्थापित हुआ था तब इसमें टोटल पूंजी था कितना, 100 करोड़। वर्तमान में पूंजी की बात करें तो इसमें तीस हज़ार करोड़ रुपया वर्तमान सरकार में, मतलब इसमें कैपिटल पूरा सरकार का लगा हुआ है। यह हंड्रेड परसेंट या पूर्णतः भारत सरकार की सहायक संस्था है। भारत सरकार की सहायक संस्था संस्था मतलब मान लीजिए एक फाइनेंशियल ईयर में सरकार को जो भी बैंक कृषि और ग्रामीण विकास के लिए लोन देना है तो ये अपना लोन देंगे नाबार्ड को। नाबार्ड नीचे बैंकों के माध्यम से आम पब्लिक तक पहुंचने का क्या करेगा, प्रयास करेगा, ठीक है। तो यह पूर्णतः भारत सरकार की सहायक संस्था है। अभी वर्तमान में इसके जो चेयरमैन हैं वो श्री साची के वी इसके जो अभी वर्तमान के चेयरमैन हैं, ठीक है।
इसकी सिफारिश की थी शिवारमन कमेटी एक बनी हुई थी, उसी के सिफारिश पे नाबार्ड की स्थापना हुई है, ठीक है। तो ये पूरा जो डिस्कशन था ये नाबार्ड के बारे में था, आपने इसको देख लिया कैसे पूरा इसका गठन उन्नीस सौ इक्यासी, इक्यासी में कानून बना, बेरासी में बना, एक वैधानिक संस्था है, मुंबई हेडक्वार्टर है, चालीस सौ करोड़ इसकी प्रारंभिक पूंजी थी, वर्तमान में इसकी पूंजी तीस हज़ार करोड़ रुपये है। भारत सरकार की एक पूर्णतः सहायक संस्था है, मतलब हंड्रेड परसेंट पैसा इसमें भारत सरकार का लगा हुआ है, ठीक है। चेयरमैन इसके साथ जी के वी इसके अभी चेयरमैन है, ठीक है। सिफारिश शिक्षक शिवरमन कमेटी ने किया था। नेक्स्ट और जो अगली संस्था है उसका भारत, अगली संस्था है भारतीय लघु उद्योग विकास bank, small industry development bank of India, जिसको शॉर्टकट सिडबी के नाम से जाना जाता है। आइए देखते हैं कि सिडबी क्या करता है। तो लिखा हुआ है यह लघु उद्योगों यानी एमएसएमई को वित्त उपलब्ध कराने की सर्वोच्च संस्था है। मतलब जो छोटे-छोटे हमारे लघु उद्योग हैं एमएसएमई सेक्टर, उसको ये वित्त उपलब्ध कराते हैं, यानी पैसा लोन में प्रोवाइड कराता है, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई है? तो 2 अप्रैल 1990 को इसकी स्थापना हुई है अंडर द सीबीआई एक्ट उन्नीस सौ नवासी। तो नाबार्ड एक्ट बना था उन्नीस सौ इक्यासी में, उन्नीस सौ बेरासी में उसकी स्थापना हुई थी। सिडबी के लिए उन्नीस सौ नवासी में कानून बना है पार्लियामेंट के द्वारा और 1990 में सिडबी की स्थापना हुई है। अब चूंकि ये भी संसद के द्वारा कानून बनाकर बनाया गया है, इसलिए अभी एक वैधानिक संस्था है या फिर स्टैचुरी बॉडी है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर जो है, हेडक्वार्टर वो लखनऊ में है, ठीक है, जबकि नाबार्ड का हेडक्वार्टर मुंबई में था। सर्वाधिक पूंजी यानी कैपिटल इसमें भारत सरकार का अप्रोक्स 21% पैसा इसमें सरकार का लगा हुआ है, ठीक है। इसके जो चेयरमैन है अभी वर्तमान में अगर बात करें तो श्री मनोज मित्तल वर्तमान में सिडबी के चेयरमैन है, ठीक है। तो सिडबी का जो मुख्यालय है वो कहाँ पे? लखनऊ में, दिमाग में रखिएगा। बना कब है? 1990 में। एक्ट कब बना है? उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है। एक्ट कब बना ये नहीं पूछता है, आप इसको दिमाग में रखिएगा कि इसकी स्थापना 1990 में हुई है, हुई है। और स्मॉल इंडस्ट्री को ये अपना जो लोन प्रोवाइड करती है, मुख्यालय इसका लखनऊ में है। आइए नेक्स्ट संस्था के बारे में बात कर लेते हैं। अगली जो संस्था है भारतीय भारतीय निर्यात आयात बैंक, इसको बोलते हैं import export bank of India, इसको एग्जिम शॉर्टकट में इसको एग्जिम बैंक के नाम से, तो शॉर्टकट में इसको एग्जिम बैंक के नाम से जानते हैं। आइए देखते हैं, यह निर्यात आयात के लिए वित्त उपलब्ध कराता है, यानी जो भी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट भारत से होती है उनके लिए कोई एक्सपोर्टर है या इंपोर्टर है उसको लोन वगैरह कुछ चाहिए तो ये संस्था उसको प्रोवाइड करती है। एक जनवरी उन्नीस सौ बेरासी उसको इसकी स्थापना हुई है अंडर द एग्जिम एक्ट उन्नीस सौ इक्यासी, ठीक है। तो इक्यासी में एक्ट बना है, उन्नीस सौ बेरासी में इसकी स्थापना हुई है। नाबार्ड का भी लगभग यही है, नाबार्ड यहाँ पे देखिए, नाबार्ड का भी उन्नीस सौ इक्यासी में कानून बना है, उन्नीस सौ बेरासी में स्थापना हुई है। तो एग्जिम बैंक का भी वही है, उन्नीस सौ इक्यासी में पार्लियामेंट से कानून बना है, उन्नीस सौ बेरासी में इसकी स्थापना हुई है। तो कुछ इस तरह से आप सीक्वेंस मिलाएंगे ना तो चीज़ें आपको ज़्यादा देर तक और अच्छे से याद हो जाएंगी, ठीक है। अच्छा, कितने लोग इस लेक्चर को पूरा फॉलो कर रहे हैं वो ज़रूर कमेंट करेंगे, तब भी हम आगे इस पर वीडियो अपना कंटिन्यू करेंगे और पूरा इकोनॉमिक्स का लेक्चर हम कोशिश करेंगे यूट्यूब के माध्यम से कराने के लिए। तो एक बार ज़रूर आप कमेंट करें, दो चार पाँच लोग भी अगर कंप्लीट इसको देख रहे होंगे तो मैं कोशिश करूँगा कि इस पूरे लेक्चर को कंप्लीट किया जाए, ठीक है। अब चूँकि उन्नीस सौ बिरासी में ये बना हुआ है, पार्लियामेंट कानून बनाई है, तो इसलिए भी एक वैधानिक संस्था है या फिर स्टैचुरी बॉडी है, ठीक है। इसका मुख्यालय जैसे नाबार्ड का मुख्यालय मुंबई में था, इसका भी मुख्यालय मुंबई में, भारत सरकार का पूर्णतः यह भारत सरकार की सहायक संस्था है। अभी इसके जो एमडी मतलब अध्यक्ष है हर्ष बंगारी, इसके वर्तमान में अभी अध्यक्ष है। नेक्स्ट आइए बैंक बात कर लेते हैं, राष्ट्रीय आवास बैंक, ठीक है, जिसको NHB national housing bank के नाम से जानते हैं, एनएचबी के नाम से जानते हैं। तो एनएचबी की बात करें तो ये, ये देखते हैं इसका काम, यह हाउसिंग क्षेत्र के लिए वित्त उपलब्ध कराने की सर्वोच्च संस्था है। स्थापना इसकी हुई है 9 जुलाई 1988 को अंडर the NHB act उन्नीस सौ सतासी। तो इसकी स्थापना हुई है नाबार्ड के बाद और सिडबी से पहले, क्योंकि ना सिडबी बना है 1990 में, ये बना है 1988 में, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ों को रिकॉल करिएगा आप दिमाग में कि एक आप पढ़ रहे हैं, दूसरा कब बना, दूसरा कब किस तरह से बना, तो वो सारी चीज़ें आपको दिमाग में रहेंगी। अच्छा, ये जो स्लाइड आपको दिख रहा है, मैं टेलीग्राम चैनल पे ये सभी Lakshya civil services को जो गोपालगंज टेलीग्राम चैनल है और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक होगा, आप वहाँ से ज्वाइन करके थोड़ा सा स्क्रॉल करके पीछे जाएंगे तो लगभग ये 27 या 28 सितंबर के आसपास ये आ, मतलब स्लाइड डाला गया है, ठीक है। तो चूंकि ये भी पार्लियामेंट के द्वारा बना है तो ये भी एक वैधानिक संस्था है या स्टैचुरी बॉडी है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है, ध्यान रखिएगा, एनएचबी का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में। तो नाबार्ड का था मुंबई में, एक बार रिकॉल कर लेते हैं, सिडबी का था लखनऊ में, एग्जिम बैंक का था मुंबई में, और लेकिन एनएचबी का कहाँ पे है, न्यू दिल्ली में है, ठीक है। यह भी भारत सरकार की पूर्णतः सहायक संस्था है, मतलब भारत सरकार का ही पैसा इसमें पूरी तरह से इन्वेस्ट हुआ है, ठीक है। एमडी इसके हैं संजय शुक्ला, वर्तमान में इसके एमडी हैं। नेक्स्ट और लास्ट जो ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उसमें अगर बात करें तो आपका national bank for national bank for financing infrastructure development, NAFED के नाम से इसको शॉर्टकट में जाना जाता है, राष्ट्रीय अवसंरचना वित्त पोषण एवं विकास बैंक, ठीक है। ये अभी नया बना हुआ है। यह अवसंरचना यानी भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित विकास योजनाओं के लिए वित्त उपलब्ध कराने की सर्वोच्च संस्था है। कोई रोड हाईवे वगैरह बनाना है तो इस प्रकार के जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित योजनाएं होंगी उसमें यह पैसा क्या करता है, इन्वेस्ट करने के लिए बनाया गया है। इसकी स्थापना अप्रैल 2021 में हुई है। नेफेड एक्ट इसके लिए कानून भी बना है 2021 में और 2021 में ही इसकी स्थापना हुई है। अब चूंकि पार्लियामेंट इसके लिए कानून बनाए इसलिए एक वैधानिक संस्था है यानी स्टैचुरी बॉडी है, ठीक है। इसका भी हेडक्वार्टर मुंबई में है, हेडक्वार्टर मुंबई। ये भी 100% भारत सरकार की सहायक संस्था है, लेकिन भविष्य में इसको 26% सरकार अपनी हिस्सेदारी घटाकर इसमें 26% करने की योजना बना रही है। के वी कामत अभी वर्तमान में इसके चेयरमैन है। तो अभी तक हमने पांच संस्थाओं के बारे में पढ़ा है। एक तो हमने नाबार्ड के बारे में पढ़ा, नाबार्ड के बारे में।
ठीक है। इसका मुख्यालय आपको मिलेगा कहाँ पे? मुख्यालय इसका मुंबई में। उसके बाद से एक एग्जिम बैंक पढ़े, export import bank, Exim bank, ठीक है, export import bank, Exim bank, Exim bank, इसका भी मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। और उसके बाद से एक ये है आपका नेफेड, इसका भी मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। एक पढ़े थे सिडबी, जिसका मुख्यालय लखनऊ में। एक पढ़े NHB, national housing bank, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। सिडबी का कहाँ पे है? लखनऊ में, ठीक है। तो ये पांच ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिसके बारे में आपको जानकारी दी गई है, ठीक है। कब कौन बना ये दिमाग में रखना है, और वर्तमान में चेयरमैन भी कभी-कभी पूछ लेता है। तो ये वाला लेक्चर एग्जिम बैंक हो गया, नाबार्ड हो गया, एनएचबी हो गया, सिडबी हो गया, नेफेड हो गया। अब दो इसमें से और समझना है कि प्राइमरी डीलर क्या होता है और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी किसको बोलते हैं, क्योंकि ये लेक्चर आपका पूरा फाइनेंशियल जो इंटरमीडिएट्स हैं या फिर इंस्टीट्यूशंस हैं, वित्तीय संस्थाएं, इनके बारे में हम पूरा डिस्कशन कर रहे हैं। तो यहाँ तक कर लेंगे तो पूरा हमारा Banking सिस्टम पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद से कुछ इंपॉर्टेंट शब्द होंगे Banking से रिलेटेड, वो आपको नेक्स्ट लेक्चर में मिल जाएंगे। जैसे कि कोई बैंक बंद होता है तो कस्टमर के पैसे का क्या होता है, तो इसके बारे में, कोई बैंक नया स्थापित करना है तो उसके लिए क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, ठीक है। अ, सरकारी बैंकों के चेयरमैन का चुनाव कैसे होता है, ठीक है, केवाईसी क्या होता है, debit card, saving, saving account, ये सब क्या होता है, ये एक अलग लेक्चर में सारे चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। अभी इसको हम फिनिश कर लेते हैं। तो अभी देखेंगे हम प्राइमरी डीलर्स के बारे में और एनबीएफसी के बारे में, ठीक है। तो आइए बात करते हैं। नीचे जाएंगे तो ये आपको दिख रहा है प्राइमरी डीलर्स के बारे में, यहाँ पे प्राइमरी डीलर के बारे में आपको दिख रहा है, ठीक है। प्राइमरी डीलर क्या होते हैं? तो सरकारी प्रतिभूतियों के सीधे सरकार से खरीदते हैं और दूसरों को बेचने के इरादे से, ठीक है। अब सरकारी प्रतिभूति क्या होता है, यहाँ पे एक मिनट समझ लीजिए, अब आराम से समझ लेंगे। मान लीजिए कि ए कोई व्यक्ति है जो बी से कर्ज लेना चाहता है, बी से इसको एक लाख रुपए की कर्ज लेना चाहता है, तो जाएगा ये बी के पास, बी से कर्ज लेना चाहता है तो बी के पास जाएगा, बी से बोलेगा कि हमको एक लाख रुपया दे दीजिए, तो बी ले, बी बोलेगा ठीक है हम आपको देंगे, लेकिन इस पर पाँच परसेंट हम क्या करेंगे, ब्याज लेंगे। ये बोलेगा ठीक है पाँच परसेंट हम ब्याज के साथ आपको पे करेंगे। तो फिर बोलेगा ठीक है, बी बोलेगा कि हम आपको पैसा तो देंगे, लेकिन इसके पहले, इसके बदले हमको कोई कागज़ पे लिख कर एक दे दीजिए कि हमने आपको पैसा दिया है और इतने परसेंट ब्याज के बाद इतने साल पे वो रिटर्न हो जाएगा। तो ये जो लिख कर ये डॉक्यूमेंट सौंपा गया है ना, इसी को सामान्यतः प्रतिभूति या एक प्रकार का डॉक्यूमेंट समझ लीजिए। पहले ये तो कागज़ में ट्रांजैक्शन होता था, अभी ये ऑनलाइन या इलेक्ट्रिक मोड में ही सारा हो जाता है। तो गवर्नमेंट जब इस प्रकार से कोई जारी करती है उसी को सरकारी प्रतिभूति या गवर्नमेंट सिक्योरिटी के नाम से उसको जाना जाता है, ठीक है। तो प्राइमरी डीलर्स जो होते हैं, प्राइमरी डीलर्स ये सरकारी जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है, अच्छा गवर्नमेंट सिक्योरिटी और थोड़ा सा हम कैपिटल मार्केट जब शुरू करेंगे ना तो वहाँ पे आपको डिटेल से बॉन्ड डिवेंचर्स क्या होते हैं, कमर्शियल पेपर क्या होते हैं, पार्टिसिपेटरी नोट्स क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे वहाँ पे, ठीक है। तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी जितना सारा है, गवर्नमेंट को अगर पैसे की ज़रूरत है, यानी सरकार अपना बजट से ज़्यादा मतलब उसका जितना इनकम है उससे ज़्यादा का एक्सपेंडिचर का अगर बजट बना लेती है तो जाहिर सी बात है कि एक्स्ट्रा जो पैसा उसको चाहिए तो वो तो अपने गवर्नमेंट सिक्योरिटी के माध्यम से ही लाती है। अब सरकार जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी जारी करती है, इसको प्राइमरी डीलर क्या होते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी को खरीद लेते हैं, फिर इसको मार्केट में क्या करते हैं, सेल करते हैं, ठीक है। तो एक प्रकार से मार्केट प्रोवाइड करते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी के खरीदते हैं पहले सरकार से, उसके बाद से मार्केट में इसको सेल करके बीच में मुनाफा कुछ कमाते हैं, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे लिखा हुआ है आपको कि दूसरों को बेचने के इरादे से सीधे ये सरकार से सरकारी प्रतिभूतियों को क्या करते हैं, खरीदते हैं। सरकारी प्रतिभूति बाजार, मतलब ये बाजार एक निर्माता की भूमिका निभाते हैं। वर्तमान में कुछ 21 प्राइमरी डीलर भारत में भी काम कर रहे हैं, जिसमें से खुद 14 तो बैंक ही हैं। मतलब कहने का मतलब कि मान लो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया एक प्राइमरी डीलर का भी काम करेगा, मतलब ये सरकार के सरकारी प्रतिभूतियों को खरीदेगा और फिर नीचे अपने कस्टमर को ये क्या कर देगा, सेल कर देगा। तो एक एसबीआई भी प्राइमरी डीलर है, जैसे पंजाब नेशनल बैंक है तो ये भी एक प्राइमरी डीलर के रूप में भी काम करता है, सरकारी प्रतिभूतियों को खरीदता है और नीचे पब्लिक में उसको सेल करता है। सात नॉन Banking फाइनेंशियल कंपनी है, यानी चौदह प्राइमरी डीलर हमारे बैंक है और सात नॉन Banking फाइनेंशियल कंपनी है, ठीक है। आगे देखते हैं, नॉन Banking फाइनेंशियल कंपनी किसे कहते हैं, नॉन Banking फाइनेंस कंपनी यानी गैर Banking वित्तीय संस्था किसे कहते हैं। तो कंपनी अधिनियम 2013 के अंतर्गत ये रजिस्टर्ड होते हैं, यानी कंपनी अधिनियम 2013 के तहत ये रजिस्टर्ड होते हैं। आरबीआई द्वारा नियमित रूप से इनको ऋण वगैरह प्रदान किया जाता है, ठीक है। इनकी जो नियामक संस्था है, मतलब इनकी जो रेगुलेटरी बॉडी है वो हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही है। यानी जितने सारे एन बी एफ सीज हैं, यानी नॉन Banking फाइनेंशियल कंपनी, वो कंपनी अधिनियम 2013 के तहत रजिस्टर्ड है और आरबीआई इनका पूरी तरह से नियामक यानी उनके लिए रेगुलेटरी का काम करता है, ठीक है। ये लोन प्रोवाइड करते हैं, लोन और एडवांस जो है अग्रिम उसको वो प्रोवाइड करते हैं जनता के बीच, ठीक है। सामान्यतः किसी प्रोजेक्ट या फिर सिक्योरिटी में, सरकारी सिक्योरिटी में ये निवेश करते हैं, ठीक है। अब इनके साथ खास बात यह है कि सिर्फ सावधि जमा यानी टाइम डिपॉजिट ही स्वीकार कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि बैंक में दो प्रकार का डिपॉजिट होता है, जो आपका डिपॉजिट होता है दो प्रकार का होता है, एक होता है टाइम डिपॉजिट और एक होता है डिमांड डिपॉजिट। डिमांड डिपॉजिट और एक होता है टाइम डिपॉजिट। अब टाइम डिपॉजिट के भी दो प्रकार हैं, एक होता है फिक्स डिपॉजिट और एक होता है रिकरिंग डिपॉजिट, ठीक है। और डिमांड डिपॉजिट के भी दो पार्ट हैं, एक होता है करंट अकाउंट और एक होता है सेविंग अकाउंट। ये आगे अभी समझेंगे, इन चारों अकाउंट के बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे जब और भी कुछ चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करेंगे, अभी ये हमारा टॉपिक नहीं है, ठीक है। तो दिमाग में रखना है कि जो हमारे एन बी एफ सी वो सिर्फ टर्म डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं, डिमांड डिपॉजिट यानी उनके यहाँ आप सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट का खाता नहीं खुलवा सकते। इन दोनों में क्या अंतर होता है पीछे के लेक्चर में भी हमने डिस्कस किया है और आगे इसका लेक्चर एक अलग से है, वहाँ पे भी डिस्कशन में आएगा, ठीक है। तो ये मांग केवल सॉरी टाइम डिपॉजिट ही स्वीकार कर सकते हैं, कोई भी डिमांड डिपॉजिट स्वीकार नहीं कर सकते हैं। मतलब इनके यहाँ आप सेविंग अकाउंट या फिर करंट अकाउंट में कोई भी अपना खाता नहीं खुलवा सकते। अब देखिए, आप सेविंग अकाउंट में खाता खुलवाते हैं तो बैंक आपको चेक देता है, चेक देने के साथ साथ आपका डिमांड ड्राफ्ट भी बना सकता है, आपको एटीएम कार्ड देता है, आपको यूपीआई यूज़ करते हैं उसके, उसी के बिहाफ पे। लेकिन चूंकि यहाँ पे डिमांड डिपॉजिट का खाता ही नहीं खुलेगा तो कोई भी चेक यहाँ पे इशू नहीं होगा, कोई भी डिमांड ड्राफ्ट इशू नहीं होगा, कोई भी कार्ड आपको नहीं मिलेगा और कोई भी यूपीआई जैसी फैसिलिटी यहाँ पे नहीं मिलेगी। DICGC जो एक संस्था है जो Banking बंद हो जाता है, कोई बैंक करप्ट हो जाता है या बैंक बंद होता है तो जो पैसा वापस ग्राहकों को दिलवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, तो एनबीएफसी में जो जमा पैसा होगा वो उसको ये वापस नहीं करवाएगा, मतलब एनबीएफसी का जमा पैसा DICGC द्वारा वापस नहीं होता है। ये DICGC क्या होता है इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में जब Banking के कुछ महत्वपूर्ण टर्मिनोलॉजी डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। अभी एनबीएफसी के एग्जाम्पल क्या है, जैसे रिलायंस कैपिटल है, मुथूट फाइनेंस है, ये सब आपके एनबीएफसी के उदाहरण हैं, ठीक है। तो इस शॉर्ट लेक्चर में लगभग 25 मिनट के आसपास में हमने सारी चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस कर लिया है, जो भी यहाँ पे थी आपके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस वगैरह, ये सारा चीज़ हमने डिस्कस कर लिया है। आगे के लेक्चर में यानी ये बारहवां लेक्चर होगा और अगले तेरहवें लेक्चर में हम बातचीत करेंगे Banking से संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण बातों पे और फिर आगे लेक्चर को जारी रखेंगे। आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको शेयर करें अपने दोस्तों के बीच। एक काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक और डिफिकल्ट टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं, इसको आप काफ़ी अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। लेक्चर को आप मतलब और भी पीछे लेक्चर देखना चाहते हैं तो इसी यूट्यूब चैनल पे आप इकोनॉमिक्स करके प्ले सीरीज में आप जाइएगा, वहाँ पे प्ले लिस्ट में, और ये सारा लेक्चर आपको मिल जाएगा, ठीक है। कितने लोग कंप्लीट देख रहे हैं इसको और अपनी कॉपी में नोट्स वगैरह बना रहे हैं वो ज़रूर कमेंट करिएगा ताकि आगे वीडियो हम बनाने में उसको हेल्प करें, ठीक है। ओके, धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में।